नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NMF news. jammu Kashmir में और हरियाणा में जिस तरीके से कांग्रेस की फजीहत हुई है, उसके बाद अब कहा जा रहा है कि आने वाले वक्त में जिन राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं वहां पर भी कांग्रेस को क्षेत्रीय दल उसे आईना दिखा देंगे और उसे उसकी हैसियत के अनुसार ही सीटें देंगे। जी हां, हरियाणा और jammu Kashmir के परिणाम का Maharashtra पर क्या असर पड़ा है और क्या Abdullah ने Uddhav thackrey को एक आइडिया दे दिया है कि कांग्रेस से कैसे डील करनी चाहिए, इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ वरिष्ठ पत्रकार Pankaj Parsoon जी हैं। बहुत बहुत स्वागत है पंकज जी। आ, आपको लग रहा है जिस तरीके से हरियाणा में कांग्रेस तो मतलब हालत खराब हो गई, वो जो हवा बना रखी थी, गुबार में हवा भर रखी थी, वो फूट गया और फिर जमीन पर आकर गिरे। jammu Kashmir में बत्तीस सीट पर छह जीत भी लिए लड़कर, तो वहां पर Abdullah ने उनको ऐसे ट्रीट कर रहे हैं जैसे उनकी जरूरत ही ना हो। क्या इससे उद्धव को भी आइडिया मिल जाएगा, शरद पवार को भी आइडिया मिल जाएगा कि इनके साथ कैसे ट्रीट करना है Maharashtra चुनाव में?
नहीं, आइडिया तो मिल जाएगा, लेकिन चुनाव के बाद।
हम्म।
Omar Abdullah ने एक बात और सिखा दिया है।
हम्म।
देखिए, मैं ऑन ए सीरियस नोट बता रहा हूं कि Maharashtra की परिस्थिति jammu Kashmir की परिस्थिति से भिन्न है। अभी लोकसभा के चुनाव हुए, कांग्रेस वहां सबसे बड़े दल के रूप में आई है, तेरह सीटें जीती है कांग्रेस ने।
हम्म।
जबकि ये Uddhav thackrey हो या शरद पवार हो, इनका पता है कि इनका खुद के घर पे डाका पड़ चुका है।
हम्म।
मतलब माल मलम्मत सामान सब लेके कहीं दूसरे जा चुका है, इन्हीं के घर का सदस्य।
हम्म। हम्म।
तो इन्हें पता है कि अगर सरवाइव करना है तो हमें कांग्रेस के साथ रहना होगा।
हम्म।
वहां समस्या ये नहीं है, वहां महाविकास अघाड़ी जो Uddhav thackrey, शरद पवार और कांग्रेस ने मिलकर बनाई है, वहां परेशानी एक दूसरा कंपटीशन को लेके है।
हम्म। हम्म।
तीनों दल ये दिखाने में होड़ लगाई लगी हुई है तीनों दलों के बीच, कांग्रेस, शरद पवार और Uddhav thackrey के बीच, कि कौन ज्यादा मुस्लिम परस्त है और कौन ज्यादा मुस्लिमों का खैरख्वाह है, उनका वोट ज्यादा बटोर सकता है। देखिए, ए I am I am वहां इनका कंपटीटर है और उसने ऑफर भी दिया था कि मुसलमानों के वोट को एकजुट रखने के लिए हमें महाविकास अघाड़ी में ले लो।
हम्म।
तो एक तो मुसलमान वोट का वो सबसे बड़ा जो कह रहे हैं कि दावेदार है।
हम्म।
दूसरा शरद पवार है, जिन्होंने कहा कि अगर हमारी सरकार आई तो फिर से औरंगाबाद नाम होगा, फिर से अहमदनगर नाम होगा, फिर से वगैरह ये सब बात कर रहे थे वो कि हम ज्यादा मुसलमान हैं, मराठा परिवार में पैदा हुए तो क्या हुआ, लेकिन मुसलमान हम ज्यादा हैं।
हम्म।
पुरानी पुरानी तस्वीरें इफ्तार पार्टियों की मुस्लिम ड्रेस वाली, वो जगह जगह पोस्टर लगवा रहे हैं कि देखो हम हैं। तीसरा है नए नए मुसलमान बने हैं।
हम्म।
इनके बाप हिंदू हृदय सम्राट हुआ करते थे, पूरे देश में इज्जत थी।
हम्म।
इन्होंने बेइज्जती को ही अपने राजनीति का सबसे बड़ा मोहरा बना लिया कि जितनी मेरी बेइज्जती उतना ज्यादा मैं बड़ा नेता हूंगा।
हम्म।
नाम आप समझ रहे होंगे, लेने की जरूरत नहीं है।
बिल्कुल।
अब वो आदमी इस हद तक गिर चुका है, इस हद तक गिर चुका है कि वो औरंगज़ेब से ज़्यादा अपने आप को मुसलमान साबित करने पर तुला हुआ है।
हम्म।
अभी कल ही उसने कहा है कि अगर मेरी सरकार आई ना तो एक उप मुख्यमंत्री मुस्लिम होगा।
हम्म।
कल को यह ना कह दे कि मतुश्री को आधा प्रॉपर्टी किसी मुसलमान को दे दूँगा, कुछ तो मिल जाए वोट यार, हम मुझे क्यों नहीं दे रहे हैं। लेकिन मुसलमानों को भरोसा नहीं है इस पर। इन्हें लग रहा है मुसलमानों को कि देखो ना, अभी वो वक्फ बोर्ड वाला मामला आया, इन्होंने हमें सपोर्ट नहीं किया, प्रदर्शन भी किया था इनके घर के आगे मुसलमानों में जाके।
हाँ हाँ।
तो महाविकास अघाड़ी में मुस्लिम वोटों को लेकर गजब की मारामारी है तीनों में, और हर कोई चाहता है कि किसी मुस्लिम बहुल सीट से लड़े, क्योंकि जहाँ पे हिंदू ज़्यादा हैं वहाँ पे इन्हें पता है कि इस बार हिंदुओं के बीच एक नारा चल रहा है, बटोगे तो कटोगे।
हम्म।
तो ये सब जहाँ पे मुसलमान ज़्यादा है वहाँ टिकट के लिए ये मारामारी कर रहे हैं, इसलिए ये सारा स्टैंड लिया जा रहा है।
हम्म।
दूसरी ओर महायुति है,
बटोगे तो कटोगे, नया नया वर्जन भी लेकर आ गए हैं सीएम योगी आदित्यनाथ, संगठित रहोगे तो सुरक्षित रहोगे।
बिल्कुल। और <laughs> योगी आदित्यनाथ के बारे में एक बात मैं बता दूँ, आजकल जो भी संघ की जो विचारधारा होती है, सबसे पहला योगी आदित्यनाथ के मुख से कहलवाते हैं और बाद में प्रधानमंत्री, आरएसएस प्रमुख वगैरह सब उसको फॉलो करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
बटोगे तो कटोगे सबसे पहले हरियाणा में योगी आदित्यनाथ ने कहा, उसके बाद प्रधानमंत्री ने Maharashtra में जाके कहा कि भाई तुम बटोगे तो बांटने वाले महफिल लूटेंगे।
हम्म। हम्म।
अब महफिल जानबूझ के शब्द इस्तेमाल किया। देखिए मोदी जो है ना वो बहुत डीप राजनीति करते हैं। महफिल शब्द जैसे ही आपकी जुबान पे आया कुछ और याद आता है, तो इसलिए हाँ तो वो
<laughs> बिल्कुल। और यो और Yogi Adityanath cut and clear blunt है, अब उनको नहीं, वो तो सीधे बोलते हैं कि हिंदू बटोगे तो कटोगे।
हाँ। और जो योगी जी ने कहा कि महफिल सजेगी,
प्रधानमंत्री को अपनी मर्यादाएँ भी रखनी है, प्रधानमंत्री को अपनी मर्यादाएँ भी रखनी है, इसीलिए उन्होंने इशारों इशारों में बोला। बाकी अब आप समझिए किसके लिए बोला गया, किसको नहीं बोला गया। लेकिन अभी फिर आ जाए,
कौन महफिल सजाता है और किसके लिए बोला वो समझ जाए।
बिल्कुल, और फिर अगर अभी आ जाए, आ, आ, जिस तरीके से कांग्रेस की हालत इन दो चुनावों के बाद हो गई है पंकज जी, चार जून के पहले जहाँ थे लग रहा वहीं फिर पहुँच गए।
महफिल से कुछ किस पार्टी का रिश्ता है।
क्या आपको लगता है कि अब जो चुनाव होने वाले हैं, देखिए यू, यूपी उपचुनाव दस सीटों पर उपचुनाव थे, पाँच मांग रही थी सीट, छह पर पहले ही अखिलेश ने उतार दिया अपने कैंडिडेट, अब कोई चांस ही नहीं है पाँच सीट देने का। चार सीट पर अभी भी खाली है, उसमें से भी शायद दो देने की सोच रहे हैं अखिलेश, और ये हाल देख लिया शायद वो भी ना दें। दूसरी तरफ मैं हर बार कहता हूँ कि तेजस्वी यादव ने अपने राजनीतिक इतिहास की सबसे बड़ी गलती की थी, अब की वो नहीं करेंगे, अब की 2025 में निश्चित तौर पर नहीं करेंगे। और ऐसे में Uddhav thackrey भी अब की कांग्रेस को समझा देंगे भैया हो गया जो जितना होना था, देख लिया आपको, अब आप हमारे इशारे से चलेंगे, मतलब क्षेत्रीय दलों के इशारे से कांग्रेस को चलना होगा, यूपी, बिहार, Maharashtra, हर जगह।
बिल्कुल।
देखिए, congress की हालत ऐसी हो गई है ना, अब बेगानी शादी में Abdullah दीवाना कम पड़ गया है।
हम्म।
हमारे यहाँ दूसरे के शादी में नाचने वाले आते हैं। अब Maharashtra में उद्धव मुख्यमंत्री बने, नाचने वाला कोई दूसरा है कि वाह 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 वाह, bjp को तो हरा दिया ना।
हम्म।
अब पता चला दिल्ली में केजरीवाल जीत जाए, देखिएगा नाचने वाला कोई दूसरा रहेगा केजरीवाल की पार्टी से ज्यादा, कि bjp तो रुक गई ना।
हम्म।
उद्धव अगर यूपी में अखिलेश यादव को सत्ता मिल जाए या बिहार में तेजस्वी यादव को, नाचने वाला फिक्स है कि कौन ज्यादा खुशी मनाता है।
हम्म। हम्म।
खुद की लगी पड़ी है, लेकिन जितने दूसरे दल जीत रहे, तमिलनाडु में डीएमके के जीत पर नाच रहे थे, यूपी में अखिलेश यादव की सीटें बढ़ने पर नाच रहे थे, तेजस्वी यादव जब अच्छा परफॉर्म करते हैं तो बिहार में नाचते हैं, आजकल Omar Abdullah की महफिल में नाच रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ये वाह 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 कमाल कर दिया हमने तो, हमारे तो कमाल कर दिया।
हम्म।
मैं फिर भी नाम नहीं ले रहा हूं, वो महफिल में नाचने वाला कौन है जनता समझ रही।
हम्म।
खुद तो इतना सड़ांध मार रहे हैं, इतना सड़ांध मार रहे हैं कि इनके ही सहयोगी इनको पूछ नहीं रहे हैं, हाथ लगाने को तैयार नहीं कि बहुत बदबू आती है।
हम्म।
Omar Abdullah ने भगा दिया, बोला कि क्या यार किसकी बात कर रहे हो, वो हम छह सीट जुगाड़ कर लेंगे, महबूबा मुफ्ती भी हमें समर्थन देने के लिए तैयार है, निर्दलीय भी तैयार है, तो जरूरत नहीं है।
और और
अखिलेश यादव के बारे में आपने बताया ही, Uddhav thackrey की पार्टी ने कही दिया है कि मुख्यमंत्री बनाओ तब ठीक है, वरना काहे का गठबंधन, हम चल देंगे वापस, हिंदू हृदय सम्राट हो जाएँगे।
हम्म। और और आम आदमी पार्टी ने तो पंकज जी सीधे सीधे बोल दिया है कि अपने घमंड के चलते congress हरियाणा हारी है।
उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके समझिए, ये इसे बोलते हैं भिंगो के जूते मारना congress को। देश, देश की राजधानी में आम आदमी पार्टी कह रही है कि अहंकारी है, अपने घमंड से हारे, इसके साथ नहीं रहेंगे, और इधर कह रहे हैं जी हम तो अभी भी उनके साथ हैं, कीजिए मार लो मुंह पे जूते पर भगाओ मत हमें।
हम्म।
ये हालत हो गई है इस पार्टी की, उस congress की जिसका गांव-गांव में संगठन हुआ करता था।
हम्म। हम्म।
आज पता नहीं चल रहा है ये। और सबसे बड़ी बात है ना कि खुश हैं, महफिलों में नाच रहे हैं दूसरे की महफिलों में खुश है, निन्यानवे लेके आ गए, निन्यानवे लेके आ गए, वाह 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 वाह।
हम्म। हम्म।
अरे यार दो सौ बहत्तर चाहिए तुमको सरकार बनाने के लिए, निन्यानवे में ही थैया थैया कर रहे हो। शर्म आनी चाहिए इस पार्टी को।
हम्म।
मुझे अभी भी वो तस्वीर याद है, सुप्रिया श्रीनेत इंटर करती है, कैसे हाथ लहरा रही है, बहुत बड़ा तोप मार दिया।
हम्म। चलिए आखिरी सवाल पंकज जी, मैं सीधे जी
ये ये पार्टी को Maharashtra में और झारखंड में इनके जो सहयोगी हैं, इस बार सही में हमारे यहां एक शब्द है धनिया बो देना, इनकी धनिया बो देंगे। हेमंत सोरेन ने साफ साफ कह दिया है।
बिल्कुल बिल्कुल पंकज जी, मैं सीधा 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 सा आप जवाब चाहता हूँ, सीधा जवाब चाहता हूँ कि Maharashtra में जिस तरीके से राजनीतिक परिदृश्य पिछले पाँच साल में बदला है, पहले तीन पार्टियां हुआ करती थी, शिवसेना bjp एक और सामने congress, अब वहां पर चार पांच पार्टियां हो गई, दो शिवसेना, दो यू, दो एनसीपी, congress, bjp, फिर एआईएमआईएम, फिर आम्बेडकर की तमाम पार्टियां अब वहां पर उठ खड़ी हुई हैं।
और Uddhav thackrey और शरद पवार भी कह रहे हैं। हम्म।
ऐसे में अब की का विधानसभा चुनाव वहां का आप कैसे देख रहे हैं, किसके लिए ज्यादा दिक्कतें नजर आ रही हैं?
मैं छोटा सा जवाब दूंगा, दर्शक खुद समझे। ताकत किसकी कमी है? वहां हमेशा से दो ब्लॉक रहे हैं, एक तरफ congress एनसीपी रहती थी और दूसरी तरफ bjp शिवसेना रहती थी। ये शिवसेना के Uddhav thackrey चले गए वहां पे, आप कैलकुलेट कीजिए, उनकी पूरी की पूरी पार्टी वापस bjp की तरफ रह गई, सिर्फ बाप बेटे और रावत, ये तीनों वहां बच गए।
हम्म।
शरद पवार तो ऑलरेडी थे, लेकिन उनकी ताकत चली आए, उनके भतीजे, उनके अधिकांश एमएलए एमपी चले आए। तो घटा कौन? ताकत किसकी घटी, किस ब्लॉक की ताकत घटी, आप सोच ले। दूसरा और महत्वपूर्ण सवाल यह है कि Maharashtra में भारतीय जनता पार्टी का जनाधार गांव-गांव में है, संघ का मुख्यालय वहां है और आरएसएस के स्वयंसेवक सबसे ज्यादा, जो बोलते हैं ना संघ दीक्षित एक शब्द है वहां पे, सबसे ज्यादा संघ द्वारा प्रशिक्षित किए गए अगर कहीं स्वयंसेवक हैं तो वो Maharashtra में है।
हम्म। हम्म।
उसके ऊपर देवेंद्र फडणवीस जैसा रणनीतिकार है।
हम्म। हम्म।
पिछले तीन महीनों में अमित शाह ने छह दौरे किए हैं Maharashtra के। और ये जो माइक्रो मैनेजमेंट की जिसकी बात आप हरियाणा में कर रहे हैं ना, ये हर जगह चर्चा नहीं होती, मीडिया में बिल्कुल इसकी गूंज सुनाई नहीं पड़ेगी। अच्छा, छह बार गए होंगे अमित शाह Maharashtra में, कुछ तो किया होगा, क्या किया होगा? कभी मीडिया में चर्चा सुना? सुनेंगे भी नहीं, क्योंकि वो जो अभी होता है उसे इतना दबा के छुपा के रखा जाता है।
हम्म।
संघ के कार्यकर्ता घूम रहे हैं झोला लेके गांव गांव, लोगों से मिल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
देवेंद्र फडणवीस और जो वहां के संगठन मंत्री उनको रिपोर्ट जगह जगह, पता है एक एक विधानसभा के छह छह सर्वे हो चुके हैं।
हम्म।
एक सर्वे मुद्दों को लेकर हुआ है, उसमें कौन से मुद्दे उठा सकते हैं। दूसरा सर्वे कैंडिडेट को लेकर हुआ है, तीसरा सर्वे विपक्षी उम्मीदवार कौन हो सकता है उसे लेकर हुआ है। छह छह सर्वे कर चुके हैं, छह बार अमित शाह दौरा कर चुके हैं। bjp ने Maharashtra की तैयारी अब से छह महीने पहले शुरू कर दी थी।
बिल्कुल।
इनकी तरह औरंगजेब के धुन पे नाच नहीं रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। अब देखना होगा कि जिस तरीके से हरियाणा और jammu Kashmir के नतीजे आए उसका असर Maharashtra पे क्या पड़ता है, Uddhav thackrey को क्या सीख मिलती है, क्योंकि congress एक बार फिर से धरातल पर जा रही है, congress फिर से वहीं पर पहुंच रही जहां पर चार जून के पहले थी। ऐसे में बेहद दिलचस्प होने वाले हैं अगले विधानसभा जो राज्यों में चुनाव है वहां पर, और उसमें congress की हालत क्या होगी, क्षेत्रीय दल कैसे इनसे ट्रीट करते हैं, इस पर भी सबकी नजरें रहेंगी। पंकज जी, जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब आप दर्शकों की बारी है वीडियो को शेयर करने की, चैनल को सब्सक्राइब करने की, लाइक करने की, कमेंट करने की, और बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।